नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं, लक्ष्मी स्वरूपा हैं, मातृ रूप आपके अंदर है और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। जैसे ही हम हथेली में एक दृष्टि डालते हैं तो आपकी हथेली का आकार दिखाई दे रहा है जो पूरी तरह से आयताकार है। निश्चित ही जीवन में जिज्ञासा प्रवृत्ति बनी रहेगी, माने कुछ जानने की इच्छा, जिसे हम जिज्ञासु कहते हैं। जीवन में कैसी भी परिस्थिति आए, लेकिन कहीं ना कहीं आने वाले समय में अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं सकारात्मक सोच हावी रहेगी और इसके बेहतरीन परिणाम जीवन में देखने को मिलेगी, जो कुछ चीज़ों को प्रभावित करेगा। जैसे जीवन की जो वास्तविक खुशियां हैं उनको, जीवन का जो उत्साह है और जो ऊर्जा है, आगे चलकर ये चीज़ें सबल स्थिति में रहेगी और मन के अंदर जो चिंता घुली हुई है, जो नस नस में चिंताएं दिखाई दे रही है, जो प्रवृत्ति चिंता की स्थिति में आ रही है, वो धीरे धीरे ठीक होगी और जीवन में खुशियां लौटेंगी, जीवन में उत्साह और उमंग आएगी। इस प्रकार की चीज़ों को ये बता रहा है। शानदार हथेली है, अच्छी हथेली है। यहाँ पे सबसे पहले अगर हम आपकी केतु की ओर अगर इशारा करते हैं तो देखिएगा केतु में पहली रेखा ये है स्वास्थ्य की रेखा, आरोग्य की रेखा और तंदुरुस्ती की रेखा। ये रेखा बताती है आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके जो है आरोग्य के बारे में और आपकी तंदुरुस्ती के बारे में। इस रेखा को देखें तो यहाँ पे ठीक पचासवें वर्ष तक, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे आरोग्य का मामला हो या तंदुरुस्ती का मामला हो, उतार चढ़ाव और ढुलमुल रवैया दिखाई दे रहा है। लेकिन उसके बाद की स्थिति एकदम उलट है। इसके बाद में चाहे आपका शारीरिक हो या मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे आपका आरोग्य हो, चाहे आपकी तंदुरुस्ती हो, ये अचानक बदल जाएगी और जीवन में मजबूती आती हुई दिखाई दे रही है। स्वास्थ्य संबंधी, आरोग्य संबंधी और तंदुरुस्ती संबंधी जो चिंताएं हैं वो निकल जाएंगी, इनकी चिंता नहीं है।
दूसरा, अगर हम यहाँ पे बात करें, दूसरी रेखा बहुत शानदार है। ये रेखा संपत्ति की रेखा है और धन की रेखा है। ये रेखा आपके करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है, जो करियर और धन की रेखा कहीं ना कहीं अभी अगर हम बात करें तो अभी कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी नहीं दे रही है, अस्थायित्व तो नहीं दे रही है, चाहे करियर में हो चाहे धन में हो, ठीक है ना। लेकिन आगे चलकर अगर देखेंगे तो गुरु का प्रभाव पड़ रहा है और ये रेखा शानदार है, तो आपको अपनी संपत्ति का, अपने धन का बहुत शानदार लाभ मिलने वाला है और इसमें अस्थायित्व की प्राप्ति आपको होने वाली है। तीसरी रेखा देखेंगे तो ये भी पचासवें वर्ष तक अच्छा प्रभाव नहीं दे रही है, जो इसके गुण है वो नहीं दे रही है। ये है सुख, सुख की रेखा। देखेगा आदमी के जीवन में धन हो, स्वास्थ्य बहुत अच्छा हो, लेकिन उसको सुख नहीं हो, सुख ना मिले तो क्या फायदा। लेकिन आपकी हथेली में सुख की रेखा है, लेकिन जीवन काल के पचासवें वर्ष से ही ये शानदार स्थिति में आ रही है। और ठीक पचासवें वर्ष से अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख शानदार मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो अच्छी चीज है। दूसरी बात अगर यहाँ पे देखेंगे तो आपके मणिबंध में तीन लकीरें हैं, ये बहुत अच्छी हैं। इसका मतलब है कि आप वास्तव में लक्ष्मी हैं, आपके अंदर मातृ रूप है, आपके अंदर दिव्यता है। क्यों? क्योंकि जो आपका पूर्व जन्म था उस जन्म में आपने बहुत अच्छे और पुण्य कर्म किए हैं और उन अच्छे और पुण्य कर्मों की वजह से आपको अच्छा ज्ञान प्राप्त हुआ है। आपकी जीवन में पचासवें के बाद अच्छा धन भी प्राप्त दिखाई दे रहा है और सुख भी दिखाई दे रहा है। ठीक, यहाँ पे ये चीजें स्पष्ट दिख रही जो शानदार हैं। अब वर्तमान में एक चीज खराब है, इसको ठीक करना है, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपने सही समय पे हथेली दिखाई है क्योंकि पितृपक्ष आने वाले हैं और आपकी हथेली में पितृदोष है जो बहुत भयंकर है और नज़र दोष भी है। आप पे नज़र लगी हुई है किसी की और किसी महिला की ही नज़र लगी हुई है, स्पष्ट दिख रहा है। ये आपको मालूम भी है, आप जानते भी हैं, लेकिन आप बोलते नहीं हैं, ठीक है ना। क्यों देखिएगा, यहाँ पे देखेंगे ये आपकी करियर और धन की रेखा, लक्ष्मी की रेखा इस प्रकार से जा रही है, इस प्रकार से।
मनी कट कट करके। और जो बृहस्पति का पर्वत है वो शनि की तरफ झुका हुआ है और आपकी हथेली में रेखाओं का जाल बना हुआ दिखाई दे रहा है। ये आपके पितृदोष को बताता है और इसका सबसे पहला प्रभाव पड़ रहा है आपके मन पर और आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन में उलझन आती हुई दिखाई दे रही है, उलझने बहुत ज़्यादा है। कई बार आप दुविधा में रहती हैं, कई बार आप कंफ्यूजन में रहती हैं और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है उसको ये बराबर छीण करती हुई दिखाई दे रही है। दूसरा इसका प्रभाव पड़ रहा है आपकी सेहत पे, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे आपका मानसिक स्वास्थ्य हो, इसमें ये विकार ला रहे हैं आपको परेशान करने के लिए। तीसरा इसका प्रभाव पड़ रहा है आपकी आर्थिक सेहत पे। आर्थिक रूप से जो बरकत रहनी चाहिए थी, जो अस्थायित्व रहना चाहिए था, जो धन का संचय होना चाहिए था, कहीं ना कहीं वो बीमारों अवस्था में जा रही है। चौथा इसका असर पड़ रहा है आपके स्वास्थ्य, आपके रिश्तों पर, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे वो परिवार का रिश्ता हो, चाहे वो कुटुंब का रिश्ता हो। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है वो आप नहीं कर पा रही हैं। चिंताएँ बनी हुई है इनको लेके, दुविधाएँ बनी हुई हैं, कंफ्यूजन बनी हुई है, उलझन बनी हुई है, मानसिक चिंता वो चलती रहती है, ये दिखाई दे रहा है। और पांचवा और सबसे बड़ा इसका प्रभाव पड़ रहा है आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। जो आपका सफलता का स्तर होना चाहिए था उसमें गिरावट आती हुई दिखाई दे रही है। माने आपके जीवन के जो मुख्य पांच आयाम हैं जो जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हैं, जैसे इस शरीर के लिए भोजन की ज़रूरत होती है, शरीर चलाने के लिए, शरीर को मेंटेन रखने के लिए, शरीर को ठीक रखने के लिए, उसी प्रकार जो ये पांच चीज़ें हैं उन चीज़ों की ज़रूरत होती है, लेकिन यही चीज़ें आपकी नेगेटिव अवस्था में जा रही है। दो चीज़ें करनी है आपने, तीन चीज़ें। एक तो ध्यान से सुने, पितृपक्ष आ रहे हैं, पितृपक्ष। इन पितृपक्षों में आपको अपने कुल पुरोहित को बुलाना है। अगर कुल पुरोहित नहीं है तो कोई कर्मकांडी विद्वान ब्राह्मण हो, ब्राह्मण होना चाहिए, अन्य चीजें नहीं, ब्राह्मण हो, और कर्मकांडी हो। सबसे अच्छा होगा आप अपने कुल पुरोहित को बुलाएं, ठीक है ना, और कुल पुरोहित को या ब्राह्मण देवता को बुला करके उनको कहिए कि पितृदोष है, इसका निवारण करना है और ये पितृपक्ष में ही होगा। पितृपक्ष बहुत जल्दी आने वाले हैं, तैयारी करें, अपने जीवन को सुदृढ़ बनाएं, अपने पितरों की तृप्ति के लिए जो है पितृपक्ष में जो है उनके निमित्त श्राद्ध करें। जैसा ब्राह्मण उचित रहेगा वो अपने आप बताएगा। दूसरा, आप हमेशा स्नान करती होंगी, नहाती हमेशा होंगे आप। मैं आपको वनस्पति स्नान दे रहा हूँ, जो आपके अंदर ये नज़र दोष है, जो नेगेटिव ऊर्जा आपके नस नस में बैठ गई है, आपके रोम रोम में बैठ गई है, आपके श्वास श्वास में बैठ गई है, अपनी जड़ें जमा के, उसको निकालने के लिए आपको एक वनस्पति स्नान दे रहा हूँ। कुछ वनस्पतिक द्रव्य है, उनको डाल करके स्नान करने, उसके बाद भी वनस्पति द्रव्य अपने शरीर में डालने हैं। और इसकी एक प्रक्रिया है, बहुत सरल है, सुंदर है, लेकिन अनुशासन में रहकर करना है, टाइमिंग एक रखनी है, ठीक है ना। तो ये आप वनस्पति स्नान करेंगे। दूसरा, आपको मैं एक प्रकार का मेडिटेशन प्राणायाम दे रहा हूं, जिसे कहते हैं दिव्य योग ध्यान क्रिया। वो क्रिया आपने दो बार करनी है, एक सुबह करेंगे नाश्ता करने के आधा या एक घंटा पहले, और एक रात को करेंगे खाना खाने के आधा या एक घंटा पहले। आप देखें इसका फायदा क्या होगा। जब आप वनस्पति स्नान करेंगे तो उससे आपके जो रोम छिद्र है वो खुल जाएंगे, और जब आप प्राणायाम करेंगे तो धीरे-धीरे उन श्वासों के द्वारा, जो श्वासों में, रोमों में, जो आपके नसों में बैठी हुई है वो नेगेटिव ऊर्जा, उस रोम छिद्र से धीरे-धीरे बाहर आती रहेंगे। और जो द्रव्य है वो आपकी जो पॉजिटिव जो है एनर्जी है उसको अंदर लाने की कोशिश करेगी, आकर्षित करेंगे। तो कहीं ना कहीं इनका जो टकराव होगा वो पॉजिटिव स्थितियां जीत जाएंगी और नेगेटिव स्थितियां बाहर होंगी। लेकिन इसके बीच में, वनस्पति स्नान करने के बीच में थोड़ा आपकी तबीयत को ढीलापन आ सकता है, क्योंकि कोई भी चीज़ अपने घर बना चुकी हो जहां वो जाना नहीं चाहती है, ठीक है ना। तो आपको निरंतर करना है, आपको डगमगाना नहीं है। निश्चित ही आपका जीवन शानदार स्थिति में आएगा, ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। और आपके जीवन में दुखों का, उलझनों का, कन्फ्यूजन का, कहीं भी रास्ता न मिलने का, सब कुछ करते हुए भी यश न मिलना, ये सब इस नेगेटिव ऊर्जा के कारण हो रहा है। ऊपर से पितृदोष अलग है, जो आपके प्रारब्ध का हिस्सा है, जो आपके पितृ हैं उनकी तरफ से नहीं, जो प्रारब्ध का हिस्सा है, पूर्व जन्म के कलेक्टिव कर्माज के जो अंश रह गए हैं उसके कारण भी है। अब पचासवें वर्ष से तो अच्छे कर्म निहित आ रहे हैं, लेकिन जो कर्म है वो तो भोगने पड़ेंगे, ये चीज दिखाई दे रही है, इसकी तरफ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये चीज करिएगा, निश्चित ही आपको बड़ा लाभ होगा। आपने कोई सवाल नहीं किया है, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूं। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है और ये देवगुरु बृहस्पति पे बनने वाली उंगली है। इसका झुकाव आपकी मिडिल फिंगर की तरफ है। इसका मतलब है कि निश्चित ही निश्चित ही धार्मिक भावनाएं आपके अंदर बड़ी मात्रा में हैं। ईश्वर में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व है, विश्वास रखती हैं। कैसी भी परिस्थिति हो, ईश्वर से विश्वास नहीं डगमगाता है। और आपके अंदर दया और करुणा का भाव भी है। क्रूरता है, निष्ठुरता है, खड़ूसपन है, ये आपके व्यक्तित्व को कभी छू भी नहीं पाएगा। यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है, आप देवतुल्य हैं। मिडिल फिंगर आपकी अच्छी खासी लंबी है और सीधी खड़ी है। आप बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, कर्म में विश्वास रखती हैं, कर्म के महत्व को जानती हैं, कर्म में कभी भी कायरता नहीं दिखाई दे रही है। ये बहुत शानदार स्थिति है। लेकिन ये जो चीज़ है ये गड़बड़ कर रही है। जिस प्रकार का यश आपको मिलना चाहिए था, जिस प्रकार की कीर्ति आपको आपकी फैलनी चाहिए थी, जिस प्रकार से जीवन में शानदार अस्तित्व की प्राप्ति होनी चाहिए थी, चिंता से विमुक्त होना चाहिए था, वो चीज़ नहीं दिखाई दे रही है। इसके कारण डिफेंड पड़ता है। तो इसके लिए आपको नियमित रूप से मैं शनि का उपाय दूंगा, उसको जरूर करिएगा। आपकी रिंग फिंगर पूरी तरह से झुक रखी है, कर्व ले रही है, आप भी देखेंगे नेचुरल तरीके से मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की चाह रहेगी, नेम फेम पाने की चाह रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की चाह भी अच्छी रहेगी। यहाँ पे जो है बृहस्पति की उंगली बड़ी है, ये वाली इंडेक्स की फिंगर, इस फिंगर से, तो इस कारण जो है कहीं ना कहीं ये श्रेष्ठ है। आपके अंदर कार्यकुशलता के गुण देती हुई दिखाई दे रही है। आप कार्यकुशल होंगे, व्यवहारिक होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं स्वाभिमान की भावना भी ज़्यादा रहेगी। सबसे छोटी उंगली अगर देखें, ये इस तरफ से झुक रही है और आपकी रिंग फिंगर की तरफ। धन कमाने की ललक भी ज़बरदस्त आपके अंदर आती हुई दिखाई दे रही है और ये चीज़ आगे जाके बहुत ज़्यादा फायदेमंद स्थिति में आती हुई दिख रही है। यहाँ पे देखेंगे तो ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। तो मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में और फाइलिंग में यहाँ पे कमी दिख रही है। इसको ठीक करने के लिए जितना हो सके नाखून बढ़ाएँ और कहीं ना कहीं जो है आप हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालें हैं, इसका खाने में थोड़ा मात्रा बढ़ा लें। अभी देखें तो सभी उंगलियों का जो झुकाव है ये आपकी मिडिल फिंगर की तरफ दिखाई दे रहा है। जब जब आपकी जन्म कुंडली में या जन्म पत्री में शनि थोड़ा अनबैलेंस स्थिति में आ जाए या दूषित हो जाए या बकरी अवस्था में आ जाए या साढ़े साती हो या ढैया हो, तब तब इनका प्रभाव पड़ेगा। ऐसे में कई बार आप दुखी से हो जाएँगे और कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ी कमी बनी रहेगी। वैसे अगर देखें, एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी दिखाई दे रहा है। मंगल की रेखा भी अच्छी है आपकी हथेली में, लेकिन इसका फायदा नहीं मिल पा रहा है, बहुत सारी रेखाएँ काट रही है। अगर ये रेखा स्वतंत्र होती तो आपको लोगों का सहयोग बहुत बड़े रूप में मिलता है। ईश्वर की जो कृपा आपके ऊपर बनी हुई है ये आप अनुभव भी करते हैं और उसका सार भी दिखता है। जो आपके अंदर अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि है, इसको प्लेटफॉर्म मिल जाता है, भूमि का बहुत बड़ा लाभ होता है और उस लाभ की वजह से जीवन कहीं ना कहीं एक वर्चस्व स्थापित करता है। जो आपके अंदर सोचने की, समझने की विशेष क्षमता है, इसका लाभ होता है। लेकिन अभी ये रेखाएँ काट रही हैं, इस वजह से नेगेटिव ऊर्जा की वजह से इस लकीर का फायदा नहीं मिल पा रहा है। जीवन की रेखा अगर देखें इस प्रकार से आती हुई अंत में दो भागों में विभक्त है, तो ऐसा व्यक्ति जन्म स्थान से दूर जो है अपना परमानेंट बसेरा करता ये दिखाई दे रहा है और परिवार के प्रति समर्पित की भावना रहती है। मस्तिष्क रेखा बहुत अच्छी है आपकी, क्रिएटिव व्यक्तित्व है। और दूसरी बात देखें तो बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, लेकिन ये रेखा खराब है। ये रेखा नेगेटिव ऊर्जा के गुणों में और वृद्धि कर रही है, इसको ठीक करने के लिए उपाय दे रहा हूँ। आपका अगर हम हृदय की रेखा देखें ये बहुत अच्छी है, भगवान नारायण की विशेष कृपा है आपके ऊपर। आप नेगेटिव ऊर्जा को ठीक करें, पितृदोष को हटाएँ तो जीवन बेहतरीन रहेगा। यहाँ पे पचासवें वर्ष में बड़ी प्रगति दिखाई दे रही है। यहाँ पे ये स्पष्ट बता रहा है कि आयु आपकी बहुत अच्छी रहेगी और कहीं ना कहीं जो है बोलने के ढंग के कारण भी धन कमाएँगे और व्यापार कर रही होंगी तो व्यापार में बढ़ोतरी होगी और निश्चित ही जो है व्यापार में बढ़ोतरी के साथ साथ देखें तो जो यश की प्राप्ति है वो भी होती हुई यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है।
थोड़ा पेट का ध्यान रखिएगा, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। शुक्र का पर्वत बहुत सुंदर है, अच्छी स्थिति की ओर दे रहा है, अच्छे फल देगा, लेकिन अभी रेखाओं से भरा पड़ा है, तो किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा चिंताएँ दिखाई दे रही हैं। वर्तमान में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, फिर भी आपकी दृष्टि से वो चीज़ पूर्णता की स्थिति में नहीं जा रही है, उसमें अभाव की स्थिति आती हुई दिख रही है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की अनुभूति अंदर से होनी चाहिए वो सुख की अनुभूति नहीं हो पा रही है। तो इसको ठीक करने के लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया और वो चीज़ जरूर करें। निम्न मंगल अच्छा है, लेकिन इसमें रेखाएँ हैं तो धीरे धीरे ये चिड़चिड़ापन लाएगा। क्षण भंगुर वाला हल्का गुस्सा जो है क्रिएट कर सकता है, उलझन और दुविधा में रख सकता है। तो इसको ठीक करने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसका प्रयोग करें। पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। बृहस्पति ठीक है आपका, लेकिन परिवार को लेकर चिंताओं को दिखा रहा है, ढैया में बैठा हुआ है ढाई वर्षों तक। हाँ, आगे चलकर मान सम्मान प्रतिष्ठा शानदार दिख रही है। आपका शनि स्पष्ट बता रहा है, अगर आप नौकरी वगैरह कर रही हैं या अपना व्यापार कर रही हैं तो पचासवें वर्ष के बाद एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा, पैसा खूब कमाएँगे। छोटा काम भी करेंगे तो नीम फीम पाने की इच्छा रहेगी। सूर्य यहाँ पे दूषित है और सूर्य के दूषित होने के कारण चाहे आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, चाहे जीवन का उत्साह हो, चाहे जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ रही है। ये चीज़ें आपके साथ प्रॉपर तरीके से नहीं है। मैं दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, अगर आप रोजाना दिव्य सूर्य क्रिया प्रॉपर तरीके से करते हैं तो आपके शरीर के जो सातों चक्र हैं वो भगवान सूर्य के सातों चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएँगे और उसका असर निश्चित ही आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहेंगी। जरूर करें सूर्य उपासना और सूर्य क्रिया।
बुध भी अनबैलेंस है, बुध का अनबैलेंस होना ठीक नहीं माना जाता है। ये व्यक्ति को दरिद्रता की ओर धकेलता है, व्यक्ति की वाणी को जो है कठिनाइयाँ पैदा करता है, व्यक्ति का शरीर का जो ढांचा है उसमें भी गड़बड़ लाने की कोशिश करता है। तो इसको ठीक करने के लिए आप हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालें हैं, इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें। एक हरा रुमाल अपनी जेब में या अपने ऑफिस के बैग में हमेशा अपने पास रखें तीन महीने तक। और चंदन की खुशबू वाला एक परफ्यूम आता है, स्नान करने के बाद हल्के रूप में अपने बदन पे जरूर डालें, बदन पे हल्का, ठीक है ना, कपड़ों में नहीं, बदन पे। और अगर हो सके हो सके तो संडे को छोड़ करके ब्रश करने के बाद सुबह दो पत्ती तुलसी का सेवन करें कुछ दिन तक। निश्चित ही ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा, आपका जीवन बदलने में देर नहीं लगेगी। तो इस चीज़ को जरूर करें। हाँ, एक चीज़ अच्छी है कि धीरे धीरे जो है अब आपका चंद्रमा अच्छी स्थिति में आने की कोशिश कर रहे हैं, तो बहुत जल्द इसका फायदा आपको बहुत ज़बरदस्त मिलेगा। ये एक तो सबसे पहले मानसिक रूप से मजबूती आनी शुरू हो जाएगी बहुत ही जल्दी। और कुछ ऐसा घटित जीवन में होने वाला है कि आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है, जो मनोबल है, वो अच्छा खासा रहने वाला है। इनकी वजह से शरीर में किसी प्रकार की अगर समस्या कुछ समय तक रहती भी है तो भी चंद्रमा की वजह से मन मजबूत रहेगा। और चंद्रमा जितने अच्छी स्थिति में आपके आगे आते जाएगा, मोटे तौर पर आपका पाचन तंत्र भी ठीक होने बैठ जाएगा। धीरे धीरे आपका शरीर का हार्मोनल सिस्टम बढ़िया होगा, ये अच्छी खबरें दे रहा है। और आपके अंदर निश्चित ही क्रिएटिविटी आएगी, आप क्रिएटिव हो रहेंगे और निश्चित ही सकारात्मक सोच जन्म लेती हुई दिखाई दे रही है। तन से भी सुंदर रहेंगी, मन से भी सुंदर रहेंगी, छल कपट से दूर रहेंगी और कहीं ना कहीं ईश्वरीय शक्ति का वास आपके अंदर आएगा। लेकिन आपको कुल मिला के दो चीजें जरूर करनी है। एक तो अपने कुल पुरोहित द्वारा आपको पितृदोष का निवारण करना है इस पितृपक्ष में। दूसरा आपको क्या करना है, मैं वनस्पति स्नान दे रहा हूँ, दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, ये चीज करनी है। तीसरा, क्योंकि नेगेटिव ऊर्जा बहुत बड़े स्तर पे है, अगर आप इन नवरात्रों में अपने घर में किसी विद्वान पंडित द्वारा केवल तीन दिन का भी करेंगे तो चलेगा, चंडी पाठ करवा ले तो आपके जीवन में जो सारी मुसीबतें हैं, जो परेशानियां हैं, जो पूरी तरह से नेगेटिव ऊर्जाएं घर कर गई है, वो सब काफुर हो जाएंगी। ठीक है ना। छोटे-छोटे उपाय करें, छोटे-छोटे चीज़ों को करें और शानदार जीवन व्यतीत करें। देखा जाए तो मैंने अपनी तरफ से जितना भी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण था उन सारे बिंदुओं को देखा है, हथेली का पूरा अध्ययन करने की कोशिश की है और पूरा विश्लेषण भी किया है और उपाय भी मैंने कुछ इसमें बताए हैं जो सबसे प्रमुख हैं, और कुछ मैं आपके व्हाट्सएप नंबर पे ऑडियो के माध्यम से और लिख के दे रहा हूँ। आप ज़रूर करें, निश्चित ही जीवन बदलने में देर नहीं लगेगी और एक शानदार जीवन आप समाज में व्यतीत करेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।